ओ छोटी सी उमर पर नहीं ओ बबासा छोटी सी उमर पर नहीं रे बबासा काई थारो करों में पुसूर काई थारो करों में एक सूर इतरा दिना तो माने लाड लडाया इतरा दिना तो माने लाड लडाया अब क्यों करसा में थो ओ छोटी सी उमर पर नहीं ओ बबासा काई थारो करों में पुसूर हो था गैर चम्रमी था गैर केली अब घर तू जाब जाफसा हो भेजो तो भेजो पाबुल मरजी हथारी समण में बुलाई जो जरूर ओ हो छोटी सी उमर पर नहीं ओ बबासा काई थारो करों में पुसूर हो जहां बेटी की शादी के लिए सारा घर उच्छाहित होता है वहीं बेटी की विदाई कपल आते ही पूरा घर उदास हो जाता है सभी की आखें घर की लाडली को विदा करते समय नम हो जाती हैं खमागरी वेलकम टो कलाइडोस्कोप अफलाई आज हम आपको बताएंगे कौन-कौन सी रस्में निभाई जाती है बेटी की विदाई के वक्त और कैसे की जाती है राजपूतों में बेटी की विदाई अगर आप भी एक बेटी है या पहू है तो आपकी आखें भी नम होन आगे की रस्म उसके बद सभी देवी देवताओं को धूख लगाई जाती है और खेले जाते हैं कुछ खेल और वहीं पर की जाती है दूले द्वारा दूलन की मुह दिखाई की रस्म तो यह सब हमने दिखा आया हमारे राजपूती वेडिंग गेम्स के वीडियो में अगर अब आपने यह वीडियो अभी तक नहीं देखा तो आप आय बचन को क्लिक करके इसे देख सकते हैं तो यहां से हम शुरू करेंगे हमारी आगे की रस्में तो इस रस्म का नाम होता है कवर कलेवा और इस रस्म में दूले के साथ बैठते हैं घर के जवाई दूले के साले स सालिया और डूले के सभी दोस्त और सभी दूले का मुझ मीठा करके उसे नेग देते हैं बद्बाव करने साल साल संदधार मुझ में तो इस कुंहते हैं हमारी अगली रस्म में दी जाती है जुआरी जहां दूला और दूलन को एक जगे बिठाया जाता है और घर के सभी बड़े दूला और दूलन को तिलक लगाते हैं उनका मुझ मीठा करते हैं और उने देते हैं नेग अगल बहुता आंके जाता है जाता है और दूलन कोजधा करते हैं जाता है और दूलन को तो तो किए जिनकारा कर दो घया wykon गरों européपन मसे दो मृह कर दो कर भी जसो हुआ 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 है ए एर जू कर दो दो इसके बाद लड़की पूझती अपने घर की दहलीज अगर पहले की बात करें तो लड़की जब भी अपने पीहर से ससुराल जाया करती थी तो वह दहलीज पूजन की यह रस्म निभाया करती थी पट आजकल यह रस्म सिर्फ शादियों तक ही सीमित रह गई है तो यह रस्म निभाई जाती है रसोई घर की दहलीज पूझकर इस रस्म में बेटी घर की दहलीज पर सतिया यह स्वास्तिक बनाकर गोड़ पताशे और दूप से पूजा करती है अगर आपके भी ऐसी रस्म निभाई है तो हमें कॉमेंट करके जरूर बताईएगा इस रस्म की मान्यता यह है कि बेटी जाने से पहले घर के सोभाग्य सम्रिद्धी तता धन-धान्ने होने की काम ना करती है और वहीं दूसरी तरफ बेटी के सफर में कोई विग्ण ना आ इस वजह से भी यह पूजा की जाती है इसके बाद भगवान का आशिर्वाद और फिर सभी बड़ों का आशिर्वाद लेकर बेटी की विदाई की जाती है सुचा नहीं तू जोड़े जाएगी तेरे तेरे सुनी रहे जाएगी किस के दम पे सजेगा मेरा रंध ना बेटी और जवाई को जब गाड़ी में बिठा दिया जाता है तब निभाई जाती है एक और रस्न इस रस्न में दूला कार से उतर कर जाता है लड़की की मा के पास जहां लड़की की मा उसे देती है नीग इसमें दूला साथ बार फिरकर वापस आता है और अंत में दूलन की मा उसे देती है एक नार्यल और नेग और इसी के साथ होती है विदाई की सभी रस्में पूरी अगर आपको यह वीडियो पसंद आये तो हमाई चानल को सब्सक्राइब करना ना भूलें अब आप हमें फॉलो कर सकते हैं इस्टागाम और फेस्बुक पर भी तो मिलते हैं आ बुलरी बुवार पग उठ पाच्छा चल जाए छूटे मा यडली रोलाड गल बल बलिया लग जाए आसुभी राजीरी अक्षी आरा जर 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 जाए किया चालू जी बादीला किया हालो मैं बादीला पीहर छोड़ो नहीं जाए किया चनू मैं बादिला पीहर छोड़यो नहीं जाए